Hey aspirants, welcome back to our channel again. So आज हम लोग बात करने वाले हैं थर्ड ऑफ March 2023 के कुछ Current Affairs क्वेश्चंस के ऊपर। So let's get start with the first question and the first question is who has launched the Vaibhav Fellowship Scheme for the for the Indians diaspora abroad? So right answer of first is it's C, which is Union Minister Jitendra Singh. Okay, तो यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह किस चीज़ के मिनिस्टर हैं? तो साइंस एंड टेक के यहाँ पे ये मिनिस्टर है। ओके, एंड सेम चीज़ यहाँ पे इंडिया के अंदर जो साइंस एंड टेक के अंदर जितना रिसोर्च सॉरी रिसर्च वाला जितना यहाँ पे इकोसिस्टम है उसको यहाँ पे इम्प्रूव करना है। ओके, मेनली इसका स्कीम का यहाँ पे यही मेन है। ओके, यहाँ पे रिसर्च के ऊपर फोकस करना है, एकेडमिक्स के ऊपर फोकस करना है और साथ में थोड़ा बहुत यहाँ पे स्किल डेवलपमेंट के ऊपर भी काम करना है। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे इंडिया के अंदर जितने भी हायर एजुकेशन के यहाँ पे इंस्टीट्यूट्स हैं, ओके, मतलब हायर एजुकेशन मतलब मास्टर्स की डिग्री हो गई, पीएचडी की डिग्री हो गई, इसके अलावा और भी अलग-अलग जो डिग्रीज हैं उनके जितने भी यहाँ पे इंस्टीट्यूशन हैं उनके अंदर रिसर्च और एकेडमिक्स को यहाँ पे कोलैबोरेट करना है। ओके, किसके साथ कोलैबोरेट करना है? जो वर्ल्ड के यहाँ पे बेस्ट इंस्टीट्यूट्स हैं उनके साथ यहाँ पे कोलैबोरेशन करना है। ओके, एक अपना यहाँ पे इंडियन इंस्टीट्यूट आ गया, इसको कोलैबोरेट करेंगे किससे? वर्ल्ड के जो यहाँ पे बेस्ट इंस्टीट्यूट्स हैं उनके अंदर। ओके, अलग-अलग सब्जेक्ट्स में, अलग-अलग फील्ड में। ओके, इसके अंदर जो हमारे एनआरआई लोग हैं वो भी यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन जो है वो भी यहाँ पे रहेंगे एंड ओवरसीज सिटीजन है वो भी यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। ओके, तो काफी अच्छा है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। Okay, next question is who has been appointed as a science chief by the US Space Agency NASA? So right answer of second is it's A, which is Nicola Fox. Okay, Nicola Fox जो है ये एक फीमेल है। एक तो इन लोग के नाम से समझ में नहीं आता कि भाई फीमेल है कि मेल है। ओके, तो ये फीमेल है, याद रखिएगा, शुरू से शुरू में बता दिया। ओके, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे इनको लाइक साइंस चीफ बनाया गया यू, जो यू, यूएसए का जो यहाँ पे स्पेस एजेंसी नासा है इसका। ओके, इसके अलावा अगर यहाँ पे बात करें तो जो जो निकोला फॉक्स है यहाँ पे ये एक सोलर साइंटिस्ट हैं। ओके, सोलर साइंटिस्ट हैं और इनका मेन यहाँ पे काम रहता है कि भाई जितने भी हमने हमारे पास यहाँ पे प्लैनेट्स हैं और जितने भी हमारे पास यहाँ पे सैटेलाइट्स हैं उनका इफेक्ट, उनका इफेक्ट किससे? सन से। ओके, तो सन से इनके ऊपर कौन-कौन सा इफेक्ट यहाँ पे पड़ता है उसके ऊपर पूरा इनका रिसर्च रहता है। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे इनका जो पोजीशन है वो यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है पूरी एजेंसी के लिए। और साथ ही में यहाँ पे नासा ने एक अपना स्टडी ग्रुप यहाँ पे बनाया था 2022 में। ओके, स्टडी ग्रुप यहाँ पे एक बनाया था, नासा स्टडी ग्रुप जिसको बोलते हैं, 2022 में। किसके लिए? यूएस की मिलिट्री के लिए, सो that कि जो यूएस की मिलिट्री है वो यहाँ पे यूएफओज को यहाँ पे डिटेक्ट कर सके, उनके बारे में स्टडी कर सके और जितनी भी वहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसकी उन सबको यहाँ पे जान सके। ओके, because USA को ऐसा लगता है कि भाई जितने भी यहाँ पे यूएफओ वगैरह के जितने भी यहाँ पे मिथ हैं वो उनके एयर स्पेस के लिए या फिर जो यूएस का जो एयर फोर्स है उसके लिए काफ़ी बड़ा एक थ्रेट हो सकता है। ओके, तो यही सब चीज़ों को यहाँ पर देख के किया गया। बाकी निकोला फॉक्स को यहाँ पे साइंस चीफ बनाया गया, किसका? यूएस स्पेस एजेंसी नासा का। ओके, तो ये साइंस चीफ याद रखिएगा। ओके, Next question is who took over as the flag officer commanding in chief of the Western Naval Command Chief. So right answer of third is it's D which is Dinesh K Tripathi. Okay, तो दिनेश के त्रिपाठी, इनका पूरा नाम है वाइस एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी। ओके, इनको यहाँ पे वेस्टर्न नेवी का यहाँ पे, सॉरी हाँ वेस्टर्न नेवी का यहाँ पे कमांड इन चीफ यहाँ पे बना दिया गया है और मुंबई जो है वो इसका यहाँ पे हेडक्वार्टर रहने वाला। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो त्रिपाठी साहब का यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे कम्युनिकेशन और इलेक्ट्रॉनिक्स में यहाँ पे काफ़ी मतलब स्पेशलिस्ट हैं ये। ओके, और साथ में यहाँ पे वॉरफेयर में भी कई सारे ऐसे यहाँ पे मतलब एक्सरसाइजेज ऑपरेशन हुए हैं जिसमें ये वॉरशिप में सबसे आगे थे एंड उसी की वजह से यहाँ पे इनको प-, मतलब पोजीशन भी मिला। ओके, और मतलब इनका जो काम है ये अपने आप में काफ़ी बेस्ट है और हर टाइम मतलब जब जब यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम हुआ है तो ये, ये आगे रहे। ओके, तो इसलिए इनको यहाँ पे मौका दिया गया। और याद रखिएगा थोड़ा सा क्वेश्चन कभी कभी ना ये जो अपने आर्मी वाले एग्जाम्स होते हैं फिर जो मिलिट्री या फिर डिफेंस के एग्जाम होते हैं, जैसे अपना एनडीए हो गया, सीडीएस हो गया, ये एफकैट हो गया, इन सब में कभी कभी पूछ देता है। ओके, तो ये याद रखिएगा इस चीज़ को। ओके, मेन है कि भाई इनके अंदर कम्युनिकेशन, इलेक्ट्रॉनिक्स और वॉरफेयर की यहाँ पे काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पे स्पेशलिटीज़ है, इसलिए इनको यहाँ पे डिप्लॉयड किया गया। Okay, next question is who has taken over as a new principal director general of Press Information Bureau. So right answer of fourth is it's A which is Rajesh Malhotra ji. Okay, तो राजेश मल्होत्रा जी हैं वो 1989 के यहाँ पे इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विस के यहाँ पे एक ऑफिसर हैं। ओके, और इनको अभी यहाँ पे डायरेक्टर जनरल बना, सॉरी प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल यहाँ पे बना दिया गया पीआईबी। पीआईबी बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप यहाँ पे एस्पिरेंट हैं किसी भी एग्जाम का, स्पेशली अगर आप UPSC या फिर bpsc यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं तो आपको पीआईबी के बारे में पता होगा भाई, one of the best best source होता है किसी भी इंफॉर्मेशन, किसी भी न्यूज़ का। ओके, जो नेशनल लेवल और इंटरनेशनल लेवल पे यहाँ पे इंपॉर्टेंस रहता है तो पीआईबी यहाँ पे जारी करता है। ओके, और ये गवर्नमेंट फंडेड रहता है। ओके, गवर्नमेंट के द्वारा इसको रेगुलेट किया जाता है। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो हमारे राजेश मल्होत्रा जी हैं इनके पास काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे एक्सपीरियंस है मीडिया और कम्युनिकेशन डिवीजन के अंदर। ओके, इन्होंने यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्ट्री, कॉर्पोरेट अफेयर और भी यहाँ पे अलग-अलग जगहों पे काम किया है। इसके अलावा और इनके पास यहाँ पे 30 ईयर का एक्सपीरियंस है। ओके, इसके अलावा सबसे लंबा टाइम अगर इन्होंने यहाँ पे दिया है किसी को तो वो है election commission of India. Okay, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में भी यहाँ पे एक मीडिया और कम्युनिकेशन का एक यहाँ पे कह सकते हो कि एक डिवीजन होता है, उसके अंदर यहाँ पे इन्होंने 21 ईयर्स तक काम किया। ओके, तो इनके पास काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे एक्सपीरियंस है। इसके अलावा एक अपना यहाँ पे दूरदर्शन न्यूज़ है, सबने भाई मतलब दूरदर्शन को कोई नहीं जानता है तो फिर रहने दो तुम लोगों के। दूरदर्शन की यहाँ पे नई डायरेक्टर जनरल कौन बन चुकी हैं? प्रिया कुमार। याद रखिएगा ये दोनों ही मतलब पीआईबी भी इंपॉर्टेंट है और दूरदर्शन भी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो प्रिया कुमार जो है यहाँ पे डायरेक्टर जनरल बन चुकी हैं दूरदर्शन न्यूज़ की। ओके, Next question is, in which city is the G twenty foreign minister meeting will be held? So right answer of fifth is it's B which is New Delhi. Okay, तो यहाँ पे हम लोग जी ट्वेंटी के अंदर फॉरेन मिनिस्टर्स की यहाँ पे मीटिंग की बात कर रहे हैं, न्यू दिल्ली में यहाँ पे हुआ है। इसके जो यहाँ पे हमारे एक्सटर्नल अफेयर के मिनिस्टर हैं डॉक्टर एस जयशंकर साहब, उन्होंने इसको यहाँ पे चेयर किया था, या फिर कह सकते हैं कि वो यहाँ पर के चेयरमैन थे। ओके, यहाँ पे दो अलग अलग यहाँ पे सेशंस हुए हैं, पहला सेशन और दूसरा सेशन। क्या क्या बात हुआ? तो फर्स्ट सेशन में यहाँ पे जो अपना मतलब फूड है, फूड सिक्योरिटी है, उसके ऊपर बात हुआ, और साथ ही में यहाँ पे अपना बात हुआ एनर्जी के ऊपर, जो पावर है, एनर्जी है, इन दोनों के ऊपर बात किया गया, और दोनों ही अपने आप में काफ़ी एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यहाँ पे इश्यूज हैं। ओके, इसके अलावा सेकंड इशू यहाँ पे, सॉरी सेकंड यहाँ पे सेशन में क्या हुआ, यहाँ पे न्यू एंड इमर्जिंग थ्रेट्स के ऊपर बात किया गया। ओके, कि भाई आने वाले टाइम में कौन कौन से यहाँ पे खतरे हो सकते हैं हमारे कंट्री के लिए, इंडिया के लिए और ऑल ओवर वर्ल्ड के लिए यहाँ पे क्या क्या खतरा हो सकता है, उन सब चीज़ों के ऊपर बोला गया। ओके, इसके अलावा यहाँ पे काउंटर टेररिज्म के ऊपर भी यहाँ पे बात हुआ, बिकॉज काउंटर टेररिज्म जो है वो ऑल ओवर वर्ल्ड का यहाँ पे कॉमन प्रॉब्लम यहाँ पे हो चुका है, और इस पर्टिकुलर चीज़ से यहाँ पे हर एक कंट्री यहाँ पे मतलब दिक्कत रहता है उन लोगों को। ओके, बहुत सारा फंड यहाँ पे यूटिलाइज करना पड़ता है इनको न्यूट्रलाइज करने के लिए, एंड मतलब काफ़ी यहाँ पे अगर किसी अगर किसी भी कंट्री पे अगर आतंकवादी हमला होता है, अगर मान लो इंडिया पे ही होता है, तो काफ़ी ह्यूज अमाउंट ऑफ लॉस यहाँ पे होता है। ओके, हर चीज़ का मेंटल मेंटल डिस्टर्बेंस हो जाता है, हमारे जो जवान हैं वो भी कभी कभी शहीद हो जाते हैं, लोकल पीपल हैं वो भी यहाँ पे अफेक्ट होता है, पूरी गवर्नमेंट अफेक्ट हो जाती है, और भी मतलब अलग अलग चीज़ें होती हैं, काफ़ी यहाँ पे फाइनेंशियल लॉस होता है, प्रॉपर्टी लॉस होता है, और भी यहाँ पे कई सारी चीज़ें होती हैं। ओके, तो इन सबको यहाँ पे काउंटर करके रखना है। और एक नारकोटिक्स भी है, इसके सेकंड सेशन के अंदर ये भी आया था। ओके, तो दोनों ही यहाँ पे जरूरी है, काफी इंपॉर्टेंट। ओके, एक अपना फूड सिक्योरिटी, एनर्जी, और सेकंड है यहाँ पे थ्रेट्स जो कि ऑल ओवर वर्ल्ड में यहाँ पे छाया हुआ है। ग्लोबल सिचुएशन जो चल रहा है वो सही नहीं है, बिकॉज अभी भी कहीं कहीं पे प्रॉब्लम है। सबसे बड़ा यहाँ पे अगर फूड की अगर हम बात करें, फूड सिक्योरिटी की, तो वो रशिया और यूक्रेन के कारण यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे दिक्कत में आया हुआ है। ओके, बिकॉज दोनों ही सबसे ज़्यादा यहाँ पे राइट और वीस के वीट के यहाँ पे प्रोड्यूसर हैं और दोनों में ही लड़ाई लगी हुई है। Okay, next question is, which country along with India has agreed to work in the area of deep tech startups? Right answer of sixth is it's C, which is Lithuania. Okay, Lithuania जो है वो एक European country. Okay, and uh, if I am not wrong तो लुथानिया जो है वो रश यूएसएसआर से यहाँ पे अलग होके बना है। ओके, इस्टोनिया भी और लुथानिया भी। ओके, इवन बेलारूस भी, शायद बेलारूस नहीं, आप लोग चेक कर लीजिएगा। ओके, तो इसके अंदर क्या क्या चीज़ों के ऊपर बात किया गया, तो पहला यहाँ पे है कि भाई जितनी भी यहाँ पे सेमीकंडक्टर चिप्स होते हैं उनको यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग हमें करना है, दोनों को मिल करके यहाँ पे टेक्नोलॉजी डेवलप करना है, और उसके बाद यहाँ पे सेमीकंडक्टर चिप्स जो हैं जो कि हर एक एम्प्लायंस में, हर एक एम्प्लायंसेस में यहाँ पे यूज़ होता है, चाहे वो अगर आपका लैपटॉप हो, कंप्यूटर हो, मोबाइल फ़ोन हो, हर एक चीज़ में आजकल के टाइम पर इसको यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटी के ऊपर भी यहाँ पे बात हुई थी, एंड इवन यहाँ पे वेल्थ क्रिएशन, मतलब अपनी इकोनॉमी को भी यहाँ पे मजबूत करना। ओके, इसके अलावा दो अलग-अलग चीज़ें और हैं, जैसे कि अपना यहाँ पे एक लाइफ साइंस हो गया और एक अपना यहाँ पे बायोटेक्नोलॉजी हो गया, तो इन दोनों में भी काफ़ी कुछ यहाँ पे आगे डेवलपमेंट करना है। ओके, और साथ ही में यहाँ पे जो अपना चिप मेकिंग है उसके अंदर कोलैबोरेट करना है। ओके, जो अपने सेमीकंडक्टर्स हैं उनको यहाँ पे मैन्युफैक्चर करने के लिए इंडिया और लिथुआनिया यहाँ पे अपना कोलैबोरेट करेगा। Okay, next question is who has signed two MOU with HTMI and Lamrin Tech Skill Universities? Right answer of seventh is it's, uh, C, which is National Skill Development Corporation, okay, NSDC. Okay, तो यहाँ पे इसका पहले फुल फॉर्म देख लेते हैं। तो इसका फुल फॉर्म है यहाँ पे hotel and tourism management institute. Okay, hotel tourism management institute इसका यहाँ पे फुल फॉर्म है। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो अपने वो स्टूडेंट्स या फिर वो कैंडिडेट जो यहाँ पे होटल मैनेजमेंट के अंदर, टूरिज्म मैनेजमेंट के अंदर यहाँ पे सर्टिफिकेट्स चाहिए, डिप्लोमा चाहिए, एडवांस डिप्लोमा चाहिए, और इन सबको कोर्सेज को यहाँ पे डिज़ाइन करने के लिए मेनली बोला गया। ओके, सो दैट कि इनको यहाँ पे स्किल के साथ साथ यहाँ पे सर्टिफिकेट्स भी प्रोवाइड किया जाएगा, सो दैट कि इनको इन फ्यूचर जो जॉब अपॉर्चुनिटी है वो यहाँ पे ज़्यादा मिल जाए। ओके, इसके अलावा यहाँ पे इन लोगों के लिए अलग अलग यहाँ पे सिक्स मंथ्स के कोर्सेज यहाँ पे डिज़ाइन किए गए हैं, इनके फील्ड के बिल्कुल सुटेबल है, मतलब जो यहाँ पे इनका फील्ड रहेगा उसी के हिसाब से यहाँ पे डिज़ाइन किया गया है। इसमें डिजिटलाइजेशन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा हर एक फील्ड में यहाँ पे स्पेशलाइजेशन बनना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, जितने भी अलग-अलग फील्ड्स यहाँ पे रहेंगे उन सब के अंदर। ओके, इसके अलावा जॉब ट्रेनिंग है वो भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा जो भी यहाँ पे आपको एजुकेशन प्रोवाइड किया जाएगा वो एकदम यहाँ पे कॉम्पिटिटिवनेस यहाँ पे हर एक स्टूडेंट को बनाएगा। ओके, मतलब अपने आप में एक चैलेंज रहेगा कि भाई आपको यहाँ पे हर स्टूडेंट से बेस्ट यहाँ पे बनना है। ओके, और यहाँ पे डोमेस्टिक और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को यहाँ पे अट्रैक्ट करने के लिए मेनली बोला गया। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भाई मैं हमेशा बोलता हूँ कि भाई जो अपना स्किल डेवलपमेंट है ये अपने आप में अभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसका होना बहुत ज़रूरी है। ओके, अगर आपको अभी के टाइम पे अगर अच्छा जॉब भी चाहिए तो अगर आपके पास स्किल नहीं है तो काफ़ी मुश्किल होता है। Otherwise if you have skill you can do anything. Okay, तो स्किल डेवलपमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Okay, next question is who has launched phase 2 of National Surveillance Program in Chennai? So right answer of eighth is it's a D, which is Union Minister Purushottam Rupala ji. Okay, ये हमारे फिशरीज, एनिमल हस्बेंड्री और साथ ही में यहाँ पे ये डेयरी के यहाँ पे मिनिस्टर हैं। ओके, यूनियन मिनिस्टर हैं। ओके, यहाँ पे इन्होंने बोला है कि भाई जो अपना यहाँ पे एक्वाटिक एनिमल्स हैं उनके अंदर कोई भी अगर यहाँ पे डिसीज होता है या फिर कोई भी यहाँ पे जेनेटिक चेंजेस होता है तो उसके ऊपर हमें यहाँ पे सर्वेलेंस करके रखना है। ओके, साथ ही में इन्होंने बोला है कि भाई अब हमें यहाँ पे टाइम आ चुका है कि भाई जितनी भी यहाँ पे फिशेज है उनकी वेराइटीज़ को यहाँ पे चेंज किया जाए और साथ में उसको इम्प्रूव्ड वेराइटी का यहाँ पे बनाया जाए, सो that कि जो प्रोडक्शन लेवल है वो यहाँ पे बढ़ जाएगा। ओके, अभी तक इंडिया ने यहाँ पे 70 लाख टन यहाँ पे जो अपना लाइक मोर देन 70 लाख, 70 लाख टन इसमें यहाँ पे और ऐड करना है हमें। ओके, 70 लाख टन फिश को हमें यहाँ पे एक्सपोर्ट करना है अलग अलग कंट्रीज में, बिकॉज इंडिया का जो यहाँ पे कोस्ट लाइन है ना वो काफ़ी बड़ा है, ओके, और उसके फ़ायदा हमें उठाना मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट, ओके। इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने ये भी बोला है कि भाई हमें सिर्फ और सिर्फ फिश सेलिंग करके यहाँ पे 1 लाख करोड़ रुपीस का यहाँ पे पूरा जो मतलब हमने एक लक्ष्य रखा है उसको यहाँ पे अचीव करना है, ओके। और मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि यहाँ पे हमें इंप्रूव्ड वैरायटी का यहाँ पे फिश जनरेट करना है और उसका प्रोडक्शन लेवल यहाँ पे बढ़ाना है। सो जैसे कि देखो फिश है तो उसके अंदर प्रोटीन वगैरह जितनी भी चीज़ें हैं वो और हैवी अमाउंट में उसमें आ जाए तो उसके ऊपर काम करना है, ओके। इन सबको यहाँ पे एक मेन इसको मतलब एक पर्टिकुलर रेवोल्यूशन है जिसको, जिसके अंदर इसको लेके आ जाता है, जिसको हम बोलते हैं blue revolution, okay. Blue revolution आपसे सिंपल क्वेश्चन पूछ देगा कि भाई ब्लू रेवोल्यूशन किस चीज़ से रिलेटेड है, तो वो अपना यहाँ पे फिश या फिर मरीन, मरीन या फिर एक्वा कल्चर या फिर कह सकते हो कि एक्वा व्हाट जो एक्वा एक्वाटिक एनिमल्स है उनसे रिलेटेड है, ओके, या फिर फिश से रिलेटेड है ब्लू रेवोल्यूशन, ओके। ओशियन भी कर सकते हो। Next question is which country has been honored with the Government Leadership Award 2022, 2023 by the G S, GSM Association? So right answer of ninth is it's A, which is India. Okay, तो इंडिया को पर्टिकुलरली ये अवार्ड मिला है। रीजन इज दैट कि इंडिया ने यहाँ पे काफ़ी अच्छे खासे यहाँ पे टेलीकॉम पॉलिसीज और रेगुलेटरीज यहाँ पे लेके आए हैं, जिसके कारण इंडिया के अंदर जो टेलीकॉम सेक्टर है उसने काफ़ी यहाँ पे बूम दिखाया। ओके, आफ्टर जे आई ओ जियो के टाइम से ही मतलब जो इंडिया के अंदर टेलीकॉम सेक्टर है उसके अंदर कॉम्पिटिटिवनेस काफ़ी अच्छा खासा आ गया, ओके। वरना एक टाइम था जब आपको टू जी या फिर थ्री जी नेट के लिए भी पाँच छः सौ रुपये देने पड़ते थे वन जी बी के लिए, ओके। बस सिर्फ और सिर्फ वन जी बी के लिए आपको यहाँ पे मोर देन थ्री हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे देना पड़ता था, लेकिन अभी टू नाइन्टी नाइन के अंदर ही आपको एक महीने में पर, पर डे वन जी बी के आसपास मिल जाता है, ओके। तो ये काफ़ी अच्छा यहाँ पे लेके आया गया, तो इसी को देख करके यहाँ पे अवार्ड दिया गया, ओके। इसके अलावा यहाँ पे कुछ कुछ न्यू रिफॉर्म्स भी यहाँ पे लेके आए गए हैं टेलीकॉम के सेक्टर में, ओके। और यहाँ पे ये भी बोला कि मतलब अभी देखो यहाँ पे इंडिया में जो फाइव जी है ना वो यहाँ पे लॉन्च हो चुके हैं। कितनी जगहों पे? यहाँ पे थ्री हंड्रेड एंड एटी सेवन डिस्ट्रिक्ट्स में, यहाँ पे अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में यहाँ पे लॉन्च कर दिए गए हैं फाइव जी को, ओके। रोल आउट हो चुका है, वहाँ पे लोग फाइव जी को इस्तेमाल कर रहे हैं। कुछ कुछ जगहों पे फाइव जी जो है, ओके, फाइव जी जो है वो ट्रायल फेज में है and the speed of five G is really good, okay. मतलब फोर जी के अकॉर्डिंग तो भाई मतलब अराउंड टेन टू ट्वेंटी गुना, दस से बीस गुना यहाँ पे ज़्यादा है, ओके। बिकॉज हर जगह की जो लोकेशन है वो भी यहाँ पे वेरी करता है। अगर आप यहाँ पे दिल्ली या गुजरात के अंदर चले जाओगे तो वहाँ आपको डेफिनेटली पचास एम बी पर, पर सेकेंड देखने को मिल जाएगा, ओके। ये जो है, ये जो पूरा अवार्ड है वो यहाँ पे कहाँ, कहाँ पे दिया गया था, तो इसके अंदर यहाँ पे एक मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस यहाँ पे हुआ बार्सिलोना में, उसी के, उसी के अंदर ये अवार्ड इंडिया को मिला। ओके, और इसमें मोदी जी का भी काफ़ी यहाँ पे अच्छा खासा हाथ है। ओके, तो प्रधानमंत्री मोदी जी के कारण भी यहाँ पे जो टेलीकॉम के अंदर है वो बूस्ट वगैरह देखने को मिला, बिकॉज इन्होंने यहाँ पे कई सारे छूट भी हमें जो टेलीकॉम सेक्टर है उसको यहाँ पे दिया, और फिर फोर जी आया, फिर फाइव जी आया। ओके, लेट्स सी कि सिक्स जी कब तक आता है। Okay, next question is who won the women's single title in national badminton championship 2023। So right answer of 10th is it's A which is Anupam Upadhyay. Okay, तो अनुपम उपाध्याय जो है वो यहाँ पे वुमेन्स के अंदर है और मिथुन मंजुनाथ जो है वो यहाँ पे मेंस के अंदर। ओके, तो दोनों जो है वो सिंगल सिंगल यहाँ पे प्लेयर है। इसके अलावा डबल्स में भी आता है और फिर मिक्स्ड भी आता है। ओके, तो आपका मेन काम है कि आप यहाँ पे डबल्स में कौन-कौन खेल रखा है वुमेन्स में और मेंस में, और फिर मिक्स्ड वाले में कौन-कौन है। ओके, मिक्स्ड में मतलब वुमेन और मेन दोनों रहते हैं। ओके, एक साइड में देखो ये कोर्ट है, एक यहाँ पे वुमेन है और यहाँ पे मैन है। ओके, एक यहाँ पे वुमेन है और एक मैन है। ओके, तो इस तरीके से। ओके, तो इसके अलावा इसमें यही है, ये नेशनल लेवल का था तो इसमें कोई ज़्यादा मतलब इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है कि जितने भी हमारे जो यहाँ पे बेस्ट प्लेयर्स हैं उनको अब यहाँ पे इंटरनेशनल मैचेस में इंडिया को रिप्रेजेंट करने का मौका मिलेगा और उनको ये भी मौका मिलेगा कि भाई इंडिया के लिए अच्छे खासे मेडल्स और टाइटल्स को यहाँ पे लेके आए। Okay, next question is ISRO successfully conduct the flight acceptance hot test of CE twenty cryogenic engine for which mission? So right answer of 11th is it's C, which is Chandrayaan 3. Okay, India जो है वो काफ़ी लंबे टाइम से यहाँ पे चंद्रयान 3 के ऊपर काम कर रहा है और ये एक काफ़ी मतलब इम्पॉर्टेंट पार्ट है। क्रायोजेनिक 20 जो है, देखो ये सी ई का फुल फॉर्म है, सी ई ट्वेंटी का यहाँ पे फुल फॉर्म है क्रायोजेनिक इंजन 20। ओके, और ये चंद्रयान 3 में यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसको यहाँ पे लॉन्च व्हीकल मार्क 3 में इसको यहाँ पे इस्तेमाल किया जाएगा। ओके, ये one of the most important part में से एक होता है एंड ये अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, इसके अलावा जो इसमें मिशन जो यहाँ पे सक्सेसफुल हुआ है, इसके काफ़ी यहाँ पे सेटिस्फाई जो सेटिस्फैक्शन रिजल्ट है वो, वो इस पर्टिकुलर इंजन ने यहाँ पे प्रोवाइड किया है। जो हमने यहाँ पे टारगेट्स रखे थे, जो हमने यहाँ पे पैरामीटर्स रखे थे, बिल्कुल मतलब उसी के हिसाब से यहाँ पे आया है। ओके, 1% भी ऊपर नीचे का नहीं है, मतलब पूरा परफेक्ट यहाँ पे अच्छे तरीके से काम किया। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो इस बार यहाँ पे चंद्रयान 3 में यहाँ पे प्रपल्शन मॉड्यूल रहने वाला है, ल-, अ, अ, इसके अलावा लैंडर मॉड्यूल है और एक अपना यहाँ पे रोवर रहेगा। ओके, तो ये तीन चीज़ें इस बार यहाँ पे चंद्रयान 3 यहाँ पे लेके आएगा और if I am not wrong तो सितंबर से लेकर के दिसंबर के बीच में कभी भी इसको यहाँ पे लॉन्च कर दिया जाएगा। ओके, इसके अलावा यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे ये थर्ड मून मिशन है ये हमारा, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसका सक्सेसफुल होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है इंडिया के रिस्पेक्ट के लिए। और अगर ये सक्सेसफुल हो जाता तो इसरो के इतिहास में एक नया पन्ना, एक नया अध्याय यहाँ पे जुड़ जाएगा। ओके, इस बार ये भी बोला गया कि भाई चंद्रयान 3 के अंदर काफ़ी मतलब एंड टू एंड कैपेबिलिटी है कि भाई वो यहाँ पे सेफली लैंड कर जाएगा और जो यहाँ पे रोवर है वो ईजिली यहाँ पे लोन, लूनर सरफेस यानी कि जो मून का जो सरफेस है उसके ऊपर वो घूम फिर पाएगा। ओके, और उसके बाद जो फोटोग्राफ्स है वो भेजा जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, Next question is when we celebrate World Wildlife Day every year. So right answer of 12th is it's, uh, C, which is third of March. Okay, तो आज ही के दिन यहाँ पे इसको हम लोग सेलिब्रेट करते हैं world wild life day. Okay, तो यहाँ पे वाइल्ड लाइफ के साथ साथ यहाँ पे जो अपना एक्वेटिक लाइफ है ना उसके ऊपर भी मेनली इसमें डिस्कस किया जाता है। ओके, यहाँ पे हर जगह आप देख सकते हो कि यहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर बोला गया। ओके, यानी कि हमें यहाँ पे डेवलपमेंट भी करना है, साथ में हमें यहाँ पे नेचर को भी यहाँ पे मद्देनजर रखना है। ओके, मतलब नेचर के साथ साथ यहाँ पे डेवलपमेंट करना है, मतलब ऐसा डेवलपमेंट होना चाहिए जिसमें नेचर का कोई भी यहाँ पे खराबी ना हो। ओके, मतलब नेचर का भी, भी यहाँ पे एक्सप्लॉइट नहीं होना चाहिए और डेवलपमेंट भी होना चाहिए। ओके, तो इसके ऊपर मेन रखा गया। ओके, इसके अलावा जो मरीन स्पीशीज़ हैं इनको भी यहाँ पे जो, जो भी उनका यहाँ पे प्रॉब्लम है उनको यहाँ पे सॉल्व करना है और जो अपना इकोसिस्टम जितना भी यहाँ पे ख़राब हो चुका है उसको यहाँ पे रिस्टोर करना है। ओके, और जितने भी हमारे वाइल्ड लाइफ हैं सारे ही हमारे इंपॉर्टेंट है हमारे इकोसिस्टम बायोडाइवर्सिटी के लिए, तो उनमें से कोई भी अगर आगे पीछे होता है तो काफ़ी यहाँ पे लॉसेस देखने को मिलता है। ओके, तो this is it guys, thank you and thank you watching this video.